फेसबुक का पासवर्ड kaise pata kare, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आप ऑलरेडी अपने फेसबुक अकाउंट में लॉग्ड इन हैं और अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड देखना चाहते हैं तो इसके लिए फेसबुक पर कोई पर्टिकुलर ऑप्शन तो नहीं है, लेकिन एक तरीका है जिसके थ्रू आप अपने Facebook Password को ईजिली देख सकते हैं। तो दोस्तों, अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड देखने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आना है और यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और बॉटम साइड में गूगल ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद गूगल अकाउंट को मैनेज करने के कुछ अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस, यहाँ पर आपको ऑटो फिल ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर ऑटो फिल ऑप्शन के अंदर auto fill with Google option पर क्लिक करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ पर आपको गूगल पासवर्ड मैनेजर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके गूगल अकाउंट का पासवर्ड मैनेजर ओपन हो जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको फेसबुक डॉट कॉम ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो एक दूसरा तरीका है जिसके थ्रू आप यहाँ तक पहुँच सकते हैं। दूसरे मेथड का यूज़ करने के लिए आपको अपने फ़ोन में जीमेल ऐप को ओपन करना है और टॉप राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो गाइस, इसमें आपको गूगल अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद गूगल अकाउंट को मैनेज करने के अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस, यहाँ पर आपको टॉप साइड में सिक्योरिटी टैब पर क्लिक करना है और सिक्योरिटी टैब में स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है, जिसके बाद पासवर्ड मैनेजर ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको पासवर्ड मैनेजर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद सेम वही पेज ओपन हो जाएगा जिसमें हम फ़ोन की सेटिंग्स के थ्रू पहुँचे थे। तो दोस्तों, यहाँ पर अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड देखने के लिए फेसबुक डॉट कॉम ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके फ़ोन के पिन, पैटर्न, फिंगरप्रिंट या फिर पासवर्ड से अनलॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, आपको इसे अनलॉक करना है। अनलॉक करते ही आपके फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप अपने फेसबुक और मैसेंजर अकाउंट का यूज़र नेम और पासवर्ड देख सकते हैं और पासवर्ड के सामने इस आई आइकन पर क्लिक करके आप अपने फेसबुक के पासवर्ड को ईजिली देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर गूगल पासवर्ड मैनेजर में अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड नहीं मिलता है तो इस कंडीशन में आपको अपनी फेसबुक ऐप ओपन करके फेसबुक की सेटिंग्स को ओपन करना है और यहाँ पर टॉप में ही अकाउंट सेंटर ऑप्शन पर क्लिक करना है और अकाउंट सेंटर के अंदर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर चेंज पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड रीसेट कर लेना है। अब क्योंकि आपको अपने फेसबुक अकाउंट का करंट पासवर्ड याद नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपको फॉरगॉटन योर पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी आपके सामने आ जाएगी। तो गाइस, आपको इसे सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद वेरिफिकेशन कोड एंटर करने का ऑप्शन आएगा और साथ ही आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी कोड भेजा जाएगा जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो दोस्तों, अब आपको अपने जीमेल इनबॉक्स को ओपन करना है और फेसबुक की तरफ से आई हुई मेल को ओपन करना है। इसके बाद इस मेल में आप ये कोड देख सकते हैं। इस कोड को आपको वेरिफिकेशन कोड की जगह पर एंटर करना है। वैसे आप यहाँ पर चेंज पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके डायरेक्ट यहीं से अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर इस कोड को नोट कर लीजिए और वापस फेसबुक में आकर इस ओटीपी कोड को एंटर करें और फिर कोड एंटर करने के बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए।
इसके बाद आपके सामने न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग अपने फेसबुक अकाउंट का न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड में अल्फा न्यूमेरिक की के साथ साथ स्पेशल कैरेक्टर्स भी आपको एंटर करने हैं, तभी आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बनेगा। पासवर्ड एंटर करने के बाद अगर आप चाहते हैं कि जहाँ जहाँ आपने अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन किया है उन सभी डिवाइसेस से आपका फेसबुक अकाउंट लॉग आउट हो जाए तो यहाँ पर लॉग मी आउट के इस चेक बॉक्स पर टिक कर दीजिए। अगर आप किसी भी डिवाइस से लॉग आउट नहीं करना चाहते हैं तो इसे अनचेक ही रहने दीजिए और फाइनली नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुली रीसेट हो जाएगा। अब आप अपने पासवर्ड को कहीं पर नोट डाउन करके रख लीजिए। तो इस तरह से गाइस आप अपने फेसबुक का पासवर्ड देख सकते हैं और अगर आपको पासवर्ड नहीं मिलता है तो किस तरह से फेसबुक का पासवर्ड रीसेट करना है, I hope आप समझ गए होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।